DekhBinaBreak।
Download TAK App.
ये जानते हैं कि ज्योतिष में मोटापा बढ़ाने के लिए कौन से ग्रह जिम्मेदार होते हैं जो आपको मोटा बनाते हैं या दुबला बनाते हैं। देखिए, शरीर में मोटापा बढ़ाने के लिए मुख्य रूप से बृहस्पति जिम्मेदार होता है। बृहस्पति मेदा का, फैटनेस का, मोटापे का स्वामी है। तो अगर आपको मोटा बना रहा है तो उसके पीछे बृहस्पति ही होता है ज्यादातर मामलों में। इसके अलावा जो चंद्रमा है ये व्यक्ति को गोल मटोल कर देता है, व्यक्ति को गोल मटोल बना देता है। जिनकी कुंडली में बृहस्पति शरीर को प्रभावित करता है वहां पर मोटापा बढ़ जाता है। अगर बृहस्पति आपके शरीर को प्रभावित करेगा तो आप जाने अनजाने मोटे होते जाएंगे। कम खाएं या ज्यादा खाएं, आपका मोटापा बढ़ता चला जाएगा। कुंडली में जल तत्व की प्रधानता हो, यानी आपकी राशि कर्क हो, वृश्चिक हो या मीन हो, यानी वाटर एलिमेंट की प्रधानता हो, तो ऐसी दशा में भी व्यक्ति मोटा और गोल मटोल हो जाता है। इसीलिए जल तत्व प्रधान राशियों के लोग मोटे हो जाते हैं। आप देखेंगे कि कर्क, वृश्चिक और मीन राशि के लोग जल्दी मोटे होते हैं। अगर थोड़ी सी लापरवाही करें तो इनका मोटापा बढ़ना शुरू हो जाता है। अब ये जानते हैं कि कौन से ग्रह किसी व्यक्ति को दुबला बना देते हैं, स्लिम एंड ट्रिम बनाते हैं, किसी व्यक्ति को दुबला पतला बना देते हैं। देखिए, शनि जो है ये मुख्य रूप से व्यक्ति को दुबला पतला बनाता है। अगर हम शनि की बात करें तो शनि वायु तत्व का अधिपति है, शरीर को पतला कर देता है। कहते हैं ना, वो इतने पतले हैं कि फूंक मारने से उड़ जाएंगे। ये जो पतलापन है ये शनि से बहुत जल्दी आता है। इसीलिए शनि प्रधान जो लोग होते हैं वो दुबले पतले और लंबे होते हैं, ऐसा देखा गया है। तो शनि मुख्य रूप से व्यक्ति को दुबला पतला बना देता है। इसके अलावा मंगल और सूर्य भी व्यक्ति को मोटा नहीं होने देते। ज्यादातर मामलों में क्या होता है कि अगर आप मंगल या सूर्य प्रधान हैं तो कभी दुबले हो जाते हैं, कभी मोटे हो जाते हैं। यानी मोटापा लंबे समय तक नहीं रहता अगर मंगल और सूर्य की भूमिका जीवन में ज्यादा होती है तो। लेकिन शनि प्रधान जो व्यक्ति होता है वो आम तौर पर दुबला बना रहता है, वो लाख प्रयास करने पर भी मोटा नहीं होता, उसके अंदर मोटापे की टेंडेंसी नहीं होती है।
मंगल और सूर्य वाले कभी मोटे हो जाते हैं, कभी पतले हो जाते हैं, कभी मध्यम हो जाएंगे, कभी बहुत मोटे हो जाएंगे। यानी इनका जो मोटापा है वो घटता बढ़ता रहता है, इनका मोटापा कंसिस्टेंट नहीं होता, इनका मोटापा लंबे समय तक नहीं टिकता, आता जाता रहता है। शुक्र या बुध की प्रधानता होने पे व्यक्ति का व्यक्तित्व शानदार हो जाता है। शुक्र और बुध जो हैं, खासतौर से बुध जो है वो शिल्पकार है, वो शरीर को तराश देता है। जिन लोगों का शरीर देख के आप कहते हैं कि बहुत अच्छा शरीर है, बहुत अच्छी बॉडी है, बड़े दुबले पतले, बड़े स्मार्ट, बड़े परफेक्ट हैं, ऐसे लोगों की कुंडली में आम तौर पर बुध की प्रधानता होती है। और बुध की जब प्रधानता होती है तो ऐसे लोगों का जो व्यक्तित्व है वो निश्चित रूप से शानदार हो जाता है। ऐसे लोग अपने आप को तराशने पे, अपने आप को परफेक्ट बनाने पे बहुत ध्यान देते हैं। ऐसे लोग स्मार्ट होते हैं, न ज्यादा मोटे होते हैं न ज्यादा पतले होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट फिगर उनकी होती है, चाहे वो स्त्री हो चाहे वो पुरुष हो।
DekhBinaBreak.
Download TAK App.